Pal Pal news के न्यूज रूम से मैं हूं आपके साथ नदीम अकरम। मथुरा में टेंशन का माहौल है क्योंकि हिंदू महासभा द्वारा यह ऐलान किया गया कि 6 दिसंबर के दिन, खास उस दिन को चुना है जब उन्नीस सौ बानवे 6 दिसंबर को बाबरी मस्जिद को कार सेवकों द्वारा शहीद कर दिया गया था। ठीक उसी पैटर्न को अपनाते हुए हिंदू महासभा ने यह ऐलान किया कि हम ज्ञानवापी मस्जिद के अंदर कृष्ण जी की मूर्ति रखेंगे। अब इस पूरे ऐलान ने मथुरा को टेंशन में डाल दिया है। मथुरा में धारा 144 लागू कर दी गई है। पुलिस प्रशासन चप्पे चप्पे पर नजर रख रहा है और इस बीच किस तरीके से पुलिस प्रशासन काम कर रहा है वो एडवाइजरी भी समय समय पर जारी करता हुआ दिखाई दे रहा है। जहां एक तरफ हिंदू महासभा से पूरी तरीके से निपटने के लिए मथुरा प्रशासन नजर आ रहा है, वहीं इस बीच डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य ने आग में घी डालने का काम कर दिया, क्योंकि हिंदू महासभा के ऐलान के दौरान केशव प्रसाद मौर्य ने कहा है कि अयोध्या को तो हम जीत ही चुके हैं, अब काशी मथुरा की बारी है। ये उस समय पर केशव प्रसाद मौर्य का बयान सामने आया है जब मथुरा में एक टेंशन का माहौल लगातार क्रिएट हो रहा है। क्या कुछ केशव प्रसाद मौर्य ने कहा है और क्या प्रशासन की पूरी तरीके से 6 दिसंबर के लिए तैयारी की गई है, उसे आपके सामने रखूंगा। पर उससे पहले एक अपील, अगर ये वीडियो आप YouTube पर देख रहे हैं तो YouTube पर हमारे चैनल को SUBSCRIBE कीजिए, बेल आइकॉन दबाइए ताकि नए वीडियो की अपडेट आप लोगों के साथ साझा की जा सके। और अगर ये वीडियो Facebook, इंस्टा, Twitter पर देख रहे हैं तो इंस्टा, Twitter पर हमें फॉलो कीजिए और Facebook के पेज को लाइक करना ना भूलिएगा। अब ज्यादा ना बात करते हुए आपको बता दें कि केशव प्रसाद मौर्य ने 6 दिसंबर में एक तरह से आग में घी डालने का काम किया हुआ है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को यह मालूम है कि उसकी जो सियासत है वो नफरत पर टिकी हुई है और नफरत को जिस तरीके से वो सेक पाएगी उतना राजनीतिक रोटियां सेकने में भारतीय जनता पार्टी को मजा आएगा। अब आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने यूपी विधानसभा चुनाव से पहले बड़ा ऐलान किया। केशव प्रसाद मौर्य ने जी न्यूज के साथ एक्सक्लूसिव बातचीत में कहा कि अयोध्या भी हुई हमारी, अब काशी मथुरा की बारी है। यूपी के उप मुख्यमंत्री केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि अयोध्या में भगवान रामलला के भव्य मंदिर निर्माण से भक्तों में खुशी है। जैसा कि हम लोग आंदोलन के समय नारा लगाते थे कि अयोध्या हुई हमारी, अब काशी मथुरा की बारी है। काशी और मथुरा दोनों हमारी है। काशी में कॉरिडोर बन चुका है, अब कृष्ण जन्मभूमि की बारी है। ये सारा काम प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में और जनता के आशीर्वाद से हो रहा है। केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि पीएम मोदी 13 दिसंबर को 11 अर्चकों के साथ बाबा विश्वनाथ का जल अभिषेक और पूजन अर्चना करेंगे। पीएम मोदी काशी में दो दिन तक रहेंगे। द्वादश ज्योतिर्लिंग के अर्चकों को भी न्योता दिया गया है। काशी विश्वनाथ कॉरिडोर के उद्घाटन पर चारों पीठों के पीठाधीश्वर और धर्म आचार्य भी मौजूद रहेंगे। इसका जिम्मा अखिल भारतीय संत समिति के ऊपर दिया गया है। उन्होंने आगे कहा कि अतिग्रहण से लेकर निर्माण तक 600 करोड़ रुपए खर्च हुए हैं। कई पुराने मंदिर और विग्रहों का पता चला है। 125 छोटे बड़े मंदिरों और विग्रहों को इस कॉरिडोर में एक श्रृंखला के तौर पर स्थापित किया गया है। केशव प्रसाद मौर्य ने कहा कि 245 साल के बाद काशी विश्वनाथ मंदिर परिसर के जो मठाधीश्वर का काम कराया गया है, इससे पहले अहिल्याबाई ने मंदिर के जितेश्वर का काम किया था। ये सारी चीजें जो हैं केशव प्रसाद मौर्य के द्वारा गिनाई गई हैं। और 13 दिसंबर को जो है देश के प्रधानमंत्री का काशी मथुरा में एक बड़ा प्रोग्राम होने जा रहा है, जिसके चलते वो आयोजन करने जा रहे हैं। और ठीक 6 दिसंबर यानी कि 6 दिन पहले एक टेंशन का माहौल क्रिएट कर दिया गया है ज्ञानव्यापी मस्जिद को लेकर के। और उस बीच बयान सामने आना खासतौर पर डिप्टी सीएम केशव प्रसाद मौर्य का, वो कई सारे सवाल खड़े करता है। इस बीच मथुरा में टेंशन का माहौल है। पुलिस प्रशासन लगातार जद्दोजहद में लगा हुआ है कि 6 दिसंबर को हिंदू महासभा को कैसे रोका जाए। आपको बता दें कि मथुरा में तनाव को लेकर सीआरपीएफ महानिदेशक की रिपोर्ट ने केंद्रीय खुफिया और सुरक्षा एजेंसियों के होश उड़ा दिए हैं। इस रिपोर्ट को लेकर खुफिया और सुरक्षा एजेंसियों का मंथन लगातार जारी है। सीआरपीएफ निदेशक ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि एक सांप्रदायिक विशेष की इबादतगाह में संदिग्ध गतिविधियां शुरू हो गई हैं और संदिग्ध लोग सुरक्षा व्यवस्था का जायजा ले रहे हैं। वहीं ये भी कहा गया है कि कानून व्यवस्था बिगाड़ने की भी संभावना है।
दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश सरकार ने किसी भी प्रकार की घटना को रोकने के लिए कुछ लोगों को गिरफ्तार कर लिया है और विवादास्पद पूरे इलाके में धारा 144 लागू कर दी गई है। इस मामले में एक संप्रदाय ने दूसरे संप्रदाय के इबादतगाह के खिलाफ कार सेवा किए जाने और 6 दिसंबर को उसे पवित्र किए जाने जैसे बयान दिए थे। जैसे ही स्थानीय प्रशासन को यह खबर लगी, यूपी सरकार पूरी तरह से चौकन्नी हो गई है और आनन फानन में प्रशासन ने अनेक कदम भी उठा लिए हैं। स्थानीय डीएम और एसएसपी ने स्पष्ट तौर पर कहा है कि ऐसी किसी भी घटना से निपटने के लिए व्यापक उपाय किए गए हैं। उन्होंने स्थानीय जनमानस से भी किसी भी अफवाह पर विश्वास करने के लिए कहा है। साथ ही लोगों को चेतावनी दी है कि यदि सोशल मीडिया आदि पर किसी भी तरह की अफवाह फैलाने की कोशिश की जाती है तो उसके खिलाफ सख्त कानूनी कार्रवाई की जाएगी। इस बीच 24 नवंबर 2021 को सीआरपीएफ महानिदेशक की तरफ से मथुरा को लेकर एक विशेष रिपोर्ट केंद्र को भेजी गई थी। इस रिपोर्ट में कहा गया था कि मथुरा के हालत ठीक नहीं है और वहां कानून व्यवस्था की स्थिति बिगड़ने की भी संभावना है। इस रिपोर्ट ने केंद्रीय खुफिया और सुरक्षा एजेंसियों के होश उड़ा दिए हैं। ध्यान रहे कि सीआरपीएफ की यूपी में कानून व्यवस्था में सहयोग करने के लिए अनेक कंपनियां मौजूद हैं और उन्हीं के आकलन के आधार पर डीजी सीआरपीएफ ने यह रिपोर्ट भेजी। सीआरपीएफ महानिदेशक ने मथुरा के हालत को लेकर गंभीर आकलन किए हैं। रिपोर्ट में कहा गया है कि जब यह तनाव शुरू हुआ, मथुरा के एक संप्रदाय विशेष की इबादतगाह में लोगों की संख्या बढ़ गई है। यह भी सूचना दी गई है कि इनमें अनेक लोगों की गतिविधियां बेहद संदेहस्पद है और संभवतः ये लोग छिप छिपाकर इबादतगाह की सुरक्षा व्यवस्था का जायजा ले रहे हैं। कितने कितने जवान वहां तैनात हैं, पूरी सुरक्षा व्यवस्था क्या है। सीआरपीएफ महानिदेशक ने इसके आकलन को लेकर केंद्रीय खुफिया एजेंसियों को उनकी टीमों ने मथुरा और आसपास के इलाकों में डेरा जमा लिया है और ये हर घटना पर उनकी चौकन्नी निगाहें हैं। वहीं स्थानीय प्रशासन ने भी 6 दिसंबर की टाइमलाइन को लेकर अपनी कमर कस ली है। सूत्रों का कहना है कि आने वाले दिनों में मथुरा की सुरक्षा और मजबूत की जा सकती है और वहां पर स्थानीय पुलिस के अलावा केंद्रीय सुरक्षा बलों में भी इजाफा किया जा सकता है। तो एक लेटर जो है महानिदेशक की तरफ से लिखा गया है केंद्र सरकार को, जिस पर यह कहा गया है कि माहौल बिगाड़ा जा सकता है, उसे रोकने के लिए सख्त कदम उठाने की जरूरत है।
एक तरफ पुलिस प्रशासन पूरी तरीके से जद्दोजहद कर रहा है, 6 दिसंबर को जो घटना घटने वाली है उसे किसी तरीके से रोका जाए, और ये भी सुरक्षा एजेंसियों के ऊपर सवाल खड़े कर दिए कि कुछ विवादास्पद लोग जो हैं वो इबादत गाह के चक्कर लगा करके आ चुके हैं, वो किसी घटना को अंजाम ना दें, इसलिए हमने चप्पे चप्पे पर इबादत गाह में भी पुलिस फोर्स को तैनात कर दिया गया है, सीआरपीएफ के जवानों को तैनात कर दिया गया है। और सबसे बड़ा सवाल यही खड़ा होता है कि जब बड़ी घटना को टालने के लिए पुलिस प्रशासन कोशिश कर रहा है तो वहीं सरकार के नुमाइंदे और जो खुद सत्ता की मलाई चाट रहे हैं केशव प्रसाद मौर्य, वो ऐसे बयान दे करके माहौल को उकसाने का काम कर रहे हैं। मैं ऐसी ही मथुरा से आ रही हर एक अपडेट आप लोगों के साथ साझा करता रहूंगा। दीजिए इजाजत, शुक्रिया।